आज हम Trignometric के बारे हम पढ़ेंगे देखाओं मित्ती ठीक है तो First हम सबसे पर लेसको इसकी वैल्यू देख ले थे किस चत्वनाज में यह 0 होता और किस चत्वनाज में इसकी negative value होती है ठीक है तो यहां पर First चत्वनाज, Second यह हमारा 3rd हो गया यह 4th तो यहां पर क्या हो गया यहां पर two seventy तो यहां पर फर्स चत्रणाश मी क्या होता है यहां पर हमारी वेल्यू क्या होती ही सरारी positive होती ही मतलब sign sign theta, cost, peso,적, ten theta उनमें theta क्या होता है positive होता है कोच एक, सेक theta, कोट theta इसमें हमार पास सब और चोटे चत्रणाश में क्या होता है यहां पर हमार पास cos और sec की value क्या होती है, positive होती है, ठीक है, इसमें हमार पास 10, थर्ड चत्व नांच में 10 ठीटा की और cos theta की value positive होती है, इसमें हमार पास किसकी होती है, sign और cos theta की value positive होती है, बाकी सब में अगर ये वेल्यू इसमें आजाए तो 37 में तो इसकी वेल्यू क्या रखती है नेगेटिव होती है अब हम क्या करेंगे इसका चार्ट बनाएंगे तो सबसे पहले हम डिगरी का नाप ले लेते हैं यहां पर हो जाएगा 0, 30 डिगरी, 45, 60 और 90 डिगरी का हम निकालेंगे रेडियन में हम निकालते है तो यहां पर क्या हो जाएगा 0, pi by 6, pi by 4, यहां पर क्या हो जाएगा pi by 3, pi by 2, अब इसमें हमको क्या लिखना, sin, sin theta की value निकालनी, cos theta की, 10 theta की, cosec theta, यहां पर हम sec theta और code theta की हमको क्या निकालनी, value निकालनी, ठीक है तो यहां से हम पहले देखते है, sin theta is equal to हमा पास क्या होता है, इसको क्या लिख सकते है, sin theta is equal to lump बटा कंड इसको क्या लिख सकते है, आधार बटा कंड यह क्या होता है, lump बटा, आधार हो जाता है, cosec theta का हमके लिख सकते है, lump कंड बटा, lump, cosec theta is equal to क्या होता है, 1 by sin theta, सेख theta is equal to क्या होता है, 1 by cos theta, तो यहां पर हमार पास इसको उल्टा हो जाएगा, कंड डिवाइड बटा कंड बटा कंड अब हम क्या करेंगे, इसकी value निकालेंगे, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहां पर value निकालने के लिए, 0 में 4 का डिवाइड करेंगे, इसमें 1 में 4 का, यहां पर 2 में 4 का divide इसी तरह यहां पर 3 और इसमें 4 का 4 divided by 4 हो जाएगा जब हम root 0 divided by 4 का हम निकालेंगे तो यहां पर sign data की value क्या आजाएगी? 0 0 में हम किसी की चीज़ का divide करेंगे 0 आएगा यहां पर हमाँ पास क्या आजाएगा? 1 divided by 2 हो जाएगा क्योंकि 4 का root क्या होता है? 2 होता है यहां पर हम इसको अंदर काट देंगे अगर तो 1 divided by 2 बचेगा और यहां पर क्या आजाएगा? 1 divided by root 2 हो जाएगा यहां पर root 3, 3 का root करेंगे तो 3 आजाएगा यहां पर 4 का root करेंगे तो क्या आजाएगा? 2 यहां पर 4 का 1 हो जाएगा, अब हमार क्या होता है, cos theta इसका उल्टा होता है, विप्रित, तो यहां पर आजाएगा 1, root 3 by 2, इसको as it is लिख दें, 1 root 2, यहां पर half आजाएगा, यहां पर 0, 10 theta is equal to क्या होता है, sin theta divided by cos theta, तो 0 divided by 1 करेंगे, तो यहां पर क्या जाएगा 0, यहां पर 1 divided by 2 है, तो बंटिप्ला है, root 3 हो जाएगा, तो यहां पर हमार पास क्या बचेगा, 1 divided by root 3, यहां पर 1, यहां पर हमार पास क्या बचेगा, root 3, और यहां पर आजाएगा infinity, 0 कर डिवाइट करेंगे, के 1 में तो infinitely आ जाएगा कोशीए sensitive का क्या हो जाएगा फंबाइ만 कि रीड़े वां पइंड ट्री वर अब इसमें हम क्या करेंगे सेख ठीटा निकालना हमको सेख ठीटा यहां पर हमापस क्या आ जाएगा वन यहां पर क्या आ जाएगा टू डिवाइड बाइ रूट थ्री यहां पर रूट टू यहां पर टू और यहां पर आ जाएगा इंफिनिटी अब हमको कोट ठीटा इसका विपरित निकालना तो यहा पर आजाएगा infinity 0 ठीके तो यह हमाई पूरी टेबल बनके कि साइन ठीटा साइन 0 डिग्री है तो 0 होगा साइन 30 डिग्री है तो half 45 डिग्री तो 1 by root 2 60 डिग्री root 3 divided by 2 और 90 डिग्री है तो 1 यहाँ पर कोस ठीटा 0 है तो 1 30 डिग्री है तो root 3 by 2 45 है तो 1 by root 2 और 60 है तो 1 by 2 और 0 10 ठीटा की भी विल्यों से तक निकाल दी कोस ठीटा भी और चेक ठीटा और कोट ठीटा साइन स्क्वाइल ठीटा प्लस कोस स्क्वाइल ठीटा इस इकल टू हता है 1 ठीक है इसी तरह 10 स्क्वाइल ठीटा इस प्लस सेक स्क्वाइल ठीटा इस इकल टू 1 होता है तो कोट स्क्वाइल ठीटा प्लस कोसेक स्क्वाइल ठीटा इस इकल टू 1 होता है ठीक है अब हम इसका कुशन दिखेंगे एक दो question number 1 देखेंगी यहाँ पर हमको के दे रखा x 10 45 degree cos 60 degree is equal to sin 60 degree cos 60 degree तो हमको के निकलना x की value निकलने है 10 45 degree हमको यहाँ पर दे रखा 10 45 क्या होता है 1 होता है तो x multiply 1 लिकलेंगे हम यहाँ cos 60 degree हमाँ पास क्या होता है cos 60 degree half होता है multiply half हो जाएगा यहाँ पर is equal to sin 60 degree sin 60 degree होता है root 3 by 2 और 60 degree क्या होता है हमाँ पास 1 by root 3 3 से 3 cancel हो जाएगा तो यहाँ पर हमाँ पास क्या बचा है x is equal to 1 बचेगा तो x की value हमाँ पास क्या जाएगी 1 second question हम देखते है 10 theta is equal plus 4 theta is equal to 6 तो 10 square theta plus 4 square theta is equal to क्या होगा ठीके तो यहाँ पर हम क्या करेंगे सबसे पहले इसका square करेंगे 10 theta plus 4 theta का hold square कर देंगे तो इसका भी square हो जाएगा 6 square अब इसको हम solve करेंगे तो यहाँ पर 10 square theta plus 4 square theta plus 2 10 theta 4 theta is equal to 36 a plus b का hold square is equal to क्या होता है a square plus b square plus 2ab के formula से इसको open करा अब हम क्या करेंगे 10 square theta plus 4 square theta plus 2 10 theta 4 theta is equal to क्या होता है 1 by 10 theta तो यहाँ पर आजएगा 1 by 10 theta यहाँ पर आजएगा 36 10 theta से cancel हो जाएगा तो 10 square theta plus 4 square theta यहाँ पर 2 बचा तो 2 हम मुझा भेज़ेंगे इसको 36 minus 2 हो जाएगा 10 square theta plus 4 square theta is equal to हमापास क्या बचा 34 अगर आपको मरी वीडियो अच्छी लागे चैनल को सब्सक्राइब केजिए और लाइक केजिए वीडियो को 37 41 42 43 42 42 44